केवट जी से राम जी ने कहा नैया लाओ, और राम जी से केवट जी ने साफ कहा नहीं लाऊंगा। भगवान आपसे कछु मांगे, किसकी इतनी हिम्मत जो मना कर दे, पर केवट जी ने कहा नहीं लाएंगे। लक्ष्मण जी ने कहा भैया ये कौन है? राम जी ने कहा भगत है हमारा, हमारा भगत है। लक्ष्मण जी ने कहा ऐसे भगत हैं आपके, आपकी एक बात ही नहीं मानते, एक को बात नहीं मानते। एक आपने सुमंत जी से कहा जाओ जाओ, वो जा नहीं रहे हैं, इनसे कह रहे हैं आओ आओ, ये आ नहीं रहे हैं, ये सारे ऐसे ही भगत हैं आपके। राम जी ने कहा क्या करें, हम तो जब वन के लिए निकले थे हम तब ही समझ गए थे कि हमारी पूरी यात्रा ऐसे ही होगी। लक्ष्मण जी ने कहा मतलब भैया? राम जी ने कहा वो हमारी यात्रा की बोहनी बिगड़ गई थी। वो कैसे? राम जी ने कहा एक बात बताइए, हमने आपको रोका था मत आइए, आप माने? लक्ष्मण जी ने कहा माने तो नहीं। बोला सीता जी से आपको मना किया था आप माने? नहीं सरकार, मानी तो मैं भी नहीं। राम जी ने कहा हम तभी समझ गए थे जब घर ही वाले नहीं मान रहे तो बाहर कौन हमारी मानेगा, सब ऐसे ही मिलेंगे ना मानने वाले। लक्ष्मण जी मौन हो गए। लक्ष्मण जी ने कहा लेकिन भैया एक बात बताइए, आपने पहली बार मैनेजमेंट अपने हाथ में लिया और पहली बार में ही मैनेजमेंट फेल, नैया मांगी और मना कर दिया, लाया ही नहीं, ये है, ये भगत है। राम जी ने कहा और क्या भगत है हमारा। लक्ष्मण जी ने कहा ये कैसे भगत हैं कि इनका प्रेम तो कहीं दिखाई ही नहीं दे रहा है। राघव जी ने कहा लक्ष्मण भैया ये केवट जी हैं, इनके प्रेम का प्रदर्शन नहीं होता, दर्शन जरूर होता है। अच्छा, राम जी ने एक शब्द बोला, मांगी नाव, इतना ही कहा भैया केवट नाव ले आओ। उसके बाद जितना बोला अकेले केवट जी ने शुरू किया। एक तरफ ख्वाहिश है दुनिया भर के शाहनशाह की, एक तरफ साफ इनकार है एक मस्त लापरवाह की। प्रेम के झगड़े में चलती हैं ये कोशिशें नाह की, और दीन वत्सल की दया हो जिद रहे मल्लाह की। अब देखते हैं जीत किसकी, देखते हैं जीत किसकी और किसकी हार हो, इन दोनों मल्लाहों में पहले किसकी नैया पार हो। अब ये दो जन खड़े हैं। केवट जी कहते हैं सरकार नैया ले आता पर मैं आपका मरम जानता हूं इसलिए नहीं लाऊंगा। लक्ष्मण भैया ने कहा जन्म से लेके अभी तक साथ रहने वाला मैं इनका मरम नहीं जानता, और ये पहली बार मिले केवट जी कहते हैं मरम जानते, क्या जानते हो? केवट जी ने कहा एक बात बताओ सरकार, पत्थर ज्यादा मजबूत होता है कि लकड़ी?
लक्ष्मण जी ने कहा पत्थर? बोला आपके भैया ने कभी किसी पत्थर पे पांव रखा था क्या? लक्ष्मण जी ने कहा मैं वहीं पर था, भैया ने चरण रखा। तो केवट जी ने कहा तो क्या हुआ? बोला रखते ही वो स्त्री बनी। फिर क्या हुआ? स्त्री बनी, उड़ गई। केवट तुरंत ही उड़ के गई आकाश में। केवट जी ने कहा बस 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 छोटे सरकार अब चुप हो जाइए। अब एक बात बताइए, चरण के छूने से अगर पत्थर पे इतना तेज असर भया तो हमारी तो बेचारी लकड़ी की नैया है, पानी में पड़े पड़े और ही कमजोर हो गई है। वो तो छूने से वही थी, ये तो देखने से ही कछु बन जाएगी। थोड़ा दूर रहो सरकार। एक तो बताइए, बेचारी लकड़ी की एक नैया और ये भी जीविका का साधन मेरे बाप दादा ने चलाया, फिर मैं चला रहा हूँ, आगे मेरे लड़का बच्चा यही नैया चलाएंगे, कोई मैं वेद वेदांत तो पढ़ाऊंगा नहीं। पाते भरी सहरी सकल सूत वारे वारे, अरे केवट की जाति कछु वेद ना पढ़ाई हूँ। सब परिवार मेरो याही लागी राजा जू, हो दीन वित्तहीन कैसे दूसरी गढ़ाई हूँ। गौतम की घरनी ज्यो ये तरनी तारेगी मेरी, अरे प्रभु सो निषाद होई के बात ना बढ़ाई हो। तुलसी के ईश राम राव रो सो साची कहो, बिना पग धोए नाथ नाव ना चढ़ाई हो। नहीं चढ़ाऊंगा सरकार। गौतम ऋषि की पत्नी बनी तो बनी, बनने के बाद उड़ भी गई। आप बताओ सरकार, मेरी नैया कुछ बन जाएगी, बन के ये तो स्त्री बनेगी, और मान लीजिए ये स्त्री बन गई, एक तो मेरे रोजगार का साधन चला जाए और खाने वाला एक मेंबर अलग से बढ़ जाए, तो ये कैसा सौदा हुआ कि भोजन की व्यवस्था करने वाली चीज भी जाए और खाने वाला एक अलग से घर में। और लक्ष्मण जी से कहा सरकार एक बात बताओ, अगर ये कछु बन गई, स्त्री बनी, तो ये घाट पे बैठेगी कि घरे में बैठेगी? लक्ष्मण जी ने कहा तो अच्छा तो है, घर पे बिठा लेना, क्या समस्या है। केवट जी ने कहा हमारी वाली से कभी मिले हैं, कभी मुलाकात की है हमारी धर्म पत्नी से?
आज तक मिले नहीं है तभी बोल रहे हैं। वो थोड़ी ना यकीन करेगी कि ये सब जादू मंत्र से भैया, वो तो कहेगी तेने नैया बेच के दूसरा ब्याह रचा लिया, मैं क्या जवाब दूंगा। लक्ष्मण जी ने कहा तो समझा देना अपनी धर्म पत्नी को। केवट जी ने कहा नहीं समझा सकता, आसान है क्या। लक्ष्मण जी ने कहा 3 घंटा से भगवान को समझा रहे हो और पत्नी को ना समझा पाओगे। बोला यही तो अनुभव की बात है सरकार, भगवान को समझाना आसान है और उसके उल्टा क्या होता है वो आप सब समझदार हो, क्या बताऊं। अब केवट जी कहते हैं सरकार देखो चरण धुला लो, मैं आपको दोष नहीं देता, आपकी कोई कमी थोड़ी ना है, ना आपकी गलती ना आपके पैरों की गलती, तो गलती किसकी? लक्ष्मण भैया ने कहा तो किसकी गलती है? केवट जी कहते हैं सरकार रावरो दोष ना पायन को, पग धूरी को भूरी प्रभाव महा है, पाहन ते बन बाहन काठ को, कोमल है जल खाई रहा है। सरकार आपकी गलती नहीं, चरण की भी गलती नहीं, चरण के नीचे जो धूल लगी हुई है सब वह का टोना टोटका है। तो एक बार आज्ञा दे दो, धो धो के सारी धूल निकाल दो, फिर चकाचक नैया पे बैठो। अब राम जी तो ठाढ़े हैं मौन, कुछ बोले ही ना। अब केवट जी सोचे ये बोलते ही नहीं है का, नहीं नहीं बोले तो थे, काहे कि आए थे तो इन्होंने ही नैया मांगी थी, तो बोल काहे नहीं रहे। अब केवट जी सोच रहे कुछ बोले तो आगे बात बढ़े। अब भगवान मौन धारे खड़े, भगवान ने सोचा कि हम आए, हमने एक बोला, अब इसने इतना बोल दिया तो अब इसके आगे हमारे पास बचा क्या है बोलने को। हो दुनिया के करैया पार अटक गए केवट से। ये पूरी संसार को पार लगा दे। ये गंगा मैया जो बह रही हैं कौन है? इनके नख से निकली हैं। नाम अजा मिलते खलकोटि अपार, नदी भवबूड़त काढ़े, जे गिरि मेरु शिला कनते अरु होई अजा खुरवारी दिवाढ़े, तुलसी जे पद पंकज ते निकसी तरणी जो हरे अघ गाढ़े, सो प्रभुया सरिता तरबे कह मांगत नाव किनारे हैं ठाढ़े। सरकार वही गंगा माँ को पार करने के लिए खड़े हैं। हो दुनिया के करैया पार अटक गए केवट पे, दुनिया के करैया पार
अटक गए केवट से,
केवट से, हाँ केवट से, केवट से हाँ केवट, सब जग के करैया पार अटक गए केवट से, सब जग के करैया पार अटक गए ओ दुनिया के करैया पार अटक गए केवट से, दुनिया के करैया
केवट से। पार अटक गए केवट से।
सामने बह रही गंगा मैया, सामने बह रही गंगा, ठाढ़े राम लखन दो भैया, ठाढ़े राम
लखन दो भैया।
केवट लाओ किनारे नैया, केवट लाओ
किनारे
हमें जाना है, हमें जाना है, हमें जाना है गंगा के पार अटक गए केवट से, हमें जाना है गंगा के पार अटक गए ओ दुनिया के करैया पार अटक गए केवट से, दुनिया के करैया पार
केवट से। अटक गए केवट से।
बोलिए गंगा मैया की। केवट बोले वचन विचारी, केवट बोले अरे तुमरे चरण में है जादू भारी,
वचन विचार, तुम्हारे चरण में है जादू भारी।
देखो पथरा बन गई नारी, देखो पथरा मोरी नैया जो, मोरी नैया जो, मोरी नैया जो बनी है नार अटक गए केवट से, मोरी जो बनी है नार अटक गए केवट से।
बन गई नारी।
ओ मोरी नैया जो बनी है नार अटक गए केवट से।
मोरी नैया जो बनी है नार अटक गए केवट से।
बोलिए भक्तवत्सल भगवान की। अरे देर करो ना केवट भाई, देर करो ना,
केवट भाई,
जल्दी से जल लेव मंगाई,
जल्दी से जल लेवो मंगाई,
अरे चरण धोई लेव नाव चढ़ाई,
चरण धोई लेव नाव चढ़ाई।
हमें जल्दी से, हमें जल्दी से, हमें जल्दी से कर दो पार अटक गए केवट से। हमें जल्दी से कर दो पार
अटक गए केवट से।
ओ दुनिया के करैया पार अटक गए केवट से। दुनिया के
करैया पार अटक गए केवट से।
ओ सब जग के करैया पार अटक गए केवट से। सब जग के करैया पार अटक गए केवट से। ओ दुनिया के करैया पार अटक गए केवट से। दुनिया के करैया पार अटक गए। हमें जाना है गंगा के पार, अटक गए केवट से। केवट जी ने देखा राम जी चुप। अब केवट जी सोचने लगे, ओहो गलती तो हमारी है, इनने नैया मांगी और हमने इतनी गरीबी का रोना रो दिया, बेचारे बोले तो क्या बोले। अब ये सोच रहे होंगे कि केवट पार करेगा, केवट को उतराई देनी पड़ेगी, बेचारा पहले से गरीब है, उतराई मैं लाया नहीं हूँ, इसीलिए राम जी चुप होके ठाड़े हैं। केवट जी ने पहले क्या किया, राम जी की ओर देख रहे एक टक। अब राम जी से कह रहे का अरे कछु तो बोलो सरकार, नहीं बोलने में कोई समस्या है तो ऐसे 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 कछु तो करो। बात छोटी है सिर को हिला दीजिए, पांव अपना प्रभु जी धुला लीजिए। लक्ष्मण जी ने कहा इतनी देर से अटपटी अटपटी बातें करके 3 घंटे से खड़ा करके रखा है। केवट जी ने कहा हम हैं अनपढ़ कोई भूल हो भी गई, आप मालिक हैं सब कुछ भुला दीजिए। लक्ष्मण जी ने कहा हमें तेरी नैया से पार जाना ही नहीं है, जाना ही नहीं है। हाँ, भैया मैं दूसरी नैया लाता हूँ। केवट जी ने कहा शौक से जाइए, गैर मल्लाह आएगा हरगिज नहीं, नाम लेकर किसी का बुला लीजिए। हम तो पहले से ही व्यवस्था करके बैठे, बुला ले, कौन आता है देखे हम भी। अब केवट जी राम जी से कहते हैं देखो ना सरकार, आपको भी पार होना है, मोए भी पार होना है, जब दोनों की चाह एक है तो फिर देर क्यों करते हो। चाह दोनों की है देर किस बात की, शीघ्र ही कुछ न कुछ फैसला कीजिए। थोड़ा जल्दी करो ना मालिक, कुछ तो बताइए। राम जी कुछ नहीं बोल रहे। अब लक्ष्मण जी ने कहा तुम सबके साथ ऐसे करते हो कि हमारे ही साथ ऐसे कर रहे हो? ना ना प्रभु, हम क्या करें, हमारी रोजगारी का मामला है, हम कैसे अपने पेट पे लात मार ले। हमारे लड़का बच्चा छोटे छोटे हैं साहब, नहीं आने कछु हो गया तो बेचारे कैसे जिएंगे, आप बताओ। और हमें तो लगता है आपको पार जाना ही नहीं है। लक्ष्मण जी ने कहा जाना नहीं होता तो कहा घंटा भर से तुम्हारा भाषण सुन रहे होते, हमें पता है पार नहीं जाना, हमें तो अब समझ आया ये क्यों आए, ओ मामला ये है। लक्ष्मण जी ने कहा कहाँ समझ आ गया? अरे हम जान गए कि ये क्यों आए हैं। ये पिछली बार अच्छा जो पत्थर से नारी बनी थी वो कहाँ गई? लक्ष्मण जी ने कहा उनको तो भैया ने गौतम ऋषि को सौंप दिया था। ओ यही तो मामला है। आज भी ये कऊ बाबा जी ने वादा करके आए हैं, तुम यहीं बैठो, तुम्हारे लिए धर्म पत्नी लेके आ रहे हैं। तो ये मेरी नैया को नारी बनाकर कोई बाबा जी का वचन पूरा करेंगे, इसीलिए हम इतना नहीं, मैं मर जाऊंगा पर अपनी नैया नहीं जाने दूंगा, कुछ भी हो जाए। लक्ष्मण जी ने कहा किसी मूर्ख हो, एक बात बताओ, क्या मेरे भैया ने ये पहला ही पत्थर है जो वहां छुआ था? हम रास्ते से आए, कितने पत्थर छुए, किसी को तो कुछ नहीं भया।
केवट जी ने कहा इतने तो मूर्ख हम भी नहीं है सरकार, ये तो हमें भी मालूम है, सब पत्थर को नहीं होता तो किसको होता है? बोले कि जिसकी ओर ये इशारा करके ध्यान केंद्रित कर देते हैं वही के साथ कुछ ना कुछ होता है। वहां अहिल्या जी पूछा मुनि शिला प्रभु देखी, इशारा करके कहा था ये शिला कौन है, छुआ स्त्री बन गई। आज मेरी नैया ने देख के बोला नैया लाओ, अब तो यही के साथ कछु होएगा पक्का, हम नहीं लाएंगे चाहे जो हो जाए। लक्ष्मण भैया ने कहा हमसे भारी गलती हो गई। केवट जी ने कहा अच्छा ठीक है, आपको नहीं पार जाना, सुनिए दूसरा रास्ता बताता हूँ, नैया से ना जाओ, यही घाट ते थोड़िक दूर अहै कटिलो जल थाह दिखाई हो जो, इस घाट से अगले घाट पर कमर तक जल है, ऐसा करो पैदल पैदल पार हो जाओ। लक्ष्मण जी ने कहा चलो ले चलो, तुरंत चलो चलो चलो। केवट जी ने कहा इतने बड़े मूर्ख नहीं है, आपको सुबह सुबह हम वो शॉर्टकट रास्ता दिखा दे तो दिन भर आने वाले सारे ग्राहक पैदल ही पार हो जाएं, तो हम नैया पे किसको बिठाएंगे, हम नहीं रहेंगे। जाना है तो शाम तक इंतजार करो, रात के अंधेरा में छोड़ ही आएंगे। राम जी ने कहा हमें तो आज ही जाना है, रात तक इंतजार नहीं कर सकते, तब तो फिर धुलाना पड़ेगा, जड़ी बूटी का मामला है, ऐसे कैसे बिठा लें। केवट जी देख रहे ये तो अब बहु नहीं बोल रहे। केवट ने अब राम जी को की ओर चारों ओर घूमना शुरू किया, कभी दाएं जाके झाके, कभी बाएं झाके, फिर ताके। लक्ष्मण जी ने कहा ये क्या कर रहे हो, हम देख रहे हैं आपके भैया कछु पोटली ओटली लाए हैं कि नहीं लाए हो, देख लिए ठन ठन गोपाल कुछ नहीं लेके आए हैं। अब मैं समझ गया ये क्यों नहीं बोल रहे, ये यही सोच रहे हैं केवट करेगा पार, मांगेगा उतराई, और हम तो ठन ठन गोपाल कहा देंगे, इसीलिए मौन धारे खड़े हैं। तो सुनो सरकार, पद कमल धोई चढ़ाई नाव, न नाथ उतराई चाहो, पार करूंगा पर उतराई नहीं लूंगा। राम जी अभी भी मौन। अच्छा हमारी बात का विश्वास नहीं हो रहा, कसम खाए के कह रहे, अपनी भी नहीं आपकी भी नहीं। मोहि राम राउर आनी दशरथ, शपथ सब साची कहो। आपके पिताजी की कसम खा के कह रहे कि हम आपसे पैसा नहीं लेंगे। आप खाओगे अपने बाबूजी की कसम खाओगे कि पड़ोसी के बाबूजी की कसम खाओगे? लक्ष्मण भैया ने कहा हमने अपने पिताजी की सौगंध आज तक ना ली, ये गंगा घाट का केवट हमारे पिता, तीर की ओर हाथ बढ़ाया, केवट देख रहे, लक्ष्मण जी ने हाथ बढ़ाया, धनुष पकड़ा है, तीर की ओर हाथ लेकर गए। केवट क्या कहते हैं? बरु तीर मारहु लखन पे, जब लगी ना पाया पखारी हूँ, तब लगी न तुलसीदास नाथ, कृपालु पार उतारी हूँ। भले भैया लक्ष्मण आज अपने बाण से मोए मार दे तो मार दे, मर जाऊंगा तो और आनंद आएगा। लक्ष्मण जी ने कहा एक बात बताओ, तुम्हें कौन कौन से चीज में आनंद आता है? अब अभी तक कह रहे थे पार करेंगे तो आनंद आएगा, अब कह रहे मरी जाएंगे तो आनंद आएगा। केवट ने कहा देखो छोटे सरकार, पार करते तो चरणामृत का आनंद मिलता, अब नहीं धुला रहे तो क्या कर सकते हैं, मर जाएंगे। मरेंगे तो कहाँ मर रहे, पहले ये तो देखो। लोग मरने के बाद गंगा घाट आते हैं, हम तो गंगा के घाट ही पे मरेंगे। लोग मरने लगते तो कहते गंगा जल डालो, गंगा जल डालो, दो बूंद डालो, और आप मोए जैसे ही बाण मारोगे, अरे बाण लगते ही पट्टा ही तो मरना जाएंगे, 5-10 मिनट तो जिएंगे। तो जैसे ही आप बाण मारोगे कूदेंगे गंगा जी में, और दो बूंदन की कौन कहे घटाघट 2 लीटर पिएंगे गंगा जी का जल और मर जाएंगे, क्या फर्क पड़ेगा उससे। केवट जी ने कहा मरूंगा हाथ से किसके कि जो रघुवर का प्यारा है, मरूंगा किस जगह पर जिस जगह गंगा की धारा है, मरूंगा सामने किसके कि जिसका दास होता हूँ, मरूंगा किस खता पर पांव करुणा निधि के धोता हूँ। अगर इन पद कमल पर प्राण को खो जाएगा केवट, तो मर कर भी जमाने में अमर हो जाएगा केवट। केवट जी ने कहा तो सुनो सरकार, हम पढ़े लिखे भले नहीं है नहीं, लेकिन अपना फायदा नुकसान तो हम भी जानते हैं। तो फिर ऐसा मौका मैं क्यों श्रीमान जाने दूं, क्यों ना जानकी जीवन के सन्मुख जान जाने दूं। केवट जी ने कहा देखिए हर प्रकार से आनंद, किसके हाथ से मरेंगे जो राम जी के प्यारे हैं, किसके सामने मरेंगे। लोगों के मुख पे राम नहीं आता, हमारे सामने तो साक्षात राम खड़े हैं, उनके सामने मरूंगा। लोग पूछेंगे जरूर काए मारा काए मारा काए मारा, तो सभी यही कहेंगे बेचारे ने ज्यादा कछु तो नहीं किया था, चरणामृत चाहता था। इतनी सी बात पे छोटे सरकार ने बाण निकाल के पट्ट से मार दिया, तो हमारी तो कोई बदनामी नहीं होनी है, जो होगा आपका होगा। लक्ष्मण भैया ने बाण धर लिया, बोला सरकार ये ढीठ है, आप ही बात करो।
हम नहीं बात करेंगे अब इससे। अब केवट जी राम जी से कहते धुला लियो धुला लियो धुला लियो। राम जी जब चुप रहे तो अब केवट ने कहा सुनो सरकार, अब हम ना कहेंगे कि धुलवा लो, अब आप कहोगे कि धो ले। अब मैं नहीं कहूंगा, बहुत कह लिया, इतनी देर से मिन्नतें कर रहा हूं, अरे कौन सी मेरी गरज है पार आपको होना है, मैं तो पार लगा लगाया, मुझे थोड़ी ना पार जाना है, आपको पार जाना है, आप बोलोगे तब अब धोऊंगा। अब राम जी ने अंत तो गत्वा खुद कहा, केवट भैया सोई करू जेही तव ये नाव न जाई, वही करो जिससे तेरी नैया ना जाए। केवट ने कहा सरकार सोई करू जेही तरु नाव न जा, का गोल गोल बोल रहे, सीधा बोलो ना सरकार, इतनी टेढ़ी मेढ़ी बात समझते तो का नैया चला रहे होते, कछु बड़ा काम हम भी कर रहे होते, सीधा बोलिए क्या कहते हैं। राम जी को मुंह से कहना पड़ा, ओ केवट भैया बेगी आनी जल पाए पखारू, जा जल लेके आ चरण पखार ले। अब 3 घंटे की वार्ता में अभी तक केवट खड़े होके बात कर रहे थे। राम जी ने कहा जल लाओ पखार लो, अब बैठ गए, अब बैठ गए। लक्ष्मण जी ने कहा महाशय अब काहे बैठ गए, जाओ लेके आओ, जल्दी से जाओ धो। केवट ने कहा धोने को कहाँ कहा है, धोने को कहते तो अब तक तो धो के खत्म कर देता, इनने बोला पखार लो, और पखारने का काम तो सब पत्नी को गठजोड़ के करते हैं, और पत्नी हमारी घर पे बैठी है, तो क्या करें बताओ सरकार। लक्ष्मण जी ने कहा भैया इतने भारी भरकम शब्द आपने क्यों बोले, क्यों बोला पखारने को? राम जी ने कहा यही तो 3 घंटा से कह रहा था पखारी हो पखारी हो पखारी हो, तो हमने भी कह दिया ले पखार ले, हमें का पता था ये कौन से बात का क्या अर्थ निकालता है। अब केवट जी बैठे हैं, सरकार जाएं। लक्ष्मण जी ने कहा हिल मत जाना गलती से यहां से, चुप जा बैठो, कहीं नहीं जाना बैठो। राम जी ने कहा भैया जाने नहीं देना, 3 घंटे से टाइम खराब कर रहे, 3 घंटे से खड़ा किया, जाने नहीं देना। राम जी ने भी कहा बिल्कुल नहीं जाना, यहीं बैठो। अब दोनों जन ने कह दिया केवट के जाए सरकार, सरकार के। अब राम जी ने भी लक्ष्मण जी को देखा, अब दोनों का मन रखना है, अगर कह दे जाओ तो लक्ष्मण जी को दुख होगा, कह दे ना जाओ तो केवट दुखी होंगे। अब राम जी ने केवट को देखा, कहीं नहीं जाना, बैठो यहीं पर। और लक्ष्मण जी ने दूसरी ओर देखा, राम जी ने कहा आंख का इशारा किया, भागो। अब आप कहोगे ये कहाँ लिखा है? ये कविता वाली में गोस्वामी जी ने लिखा है। प्रभु रुख पाई के, रुख का मतलब आंखों का इशारा। राघव जी ने देखा, लक्ष्मण जी नहीं देख रहे। राघव जी ने धीरे से कहा निकलो। ये भागा जोर से। लक्ष्मण जी ने कहा भैया भाग गया, बिना बोले भाग गया। राम जी ने कहा अब क्या करे, रोका तो था, अब भाग गया तो जाने दो, आएगा आएगा अभी। प्रभु रुख पाई के बुलाई बालक घरी ने हूँ। घर पे पहुंचा, ओ चुनुआ मुनुआ कलुआ पुलुआ जितने सब इकट्ठे हो, सब छोटे छोटे लड़का उसके आई इकट्ठे। का हुआ बाबूजी, का हुआ? धर्म पत्नी आई, क्या हो गया? केवट जी ने कहा सुनो, गंगा के घाट पे भगवान आए हैं। लड़का छुटके छुटके से तो भागे जा रहे भगवान के पाए पड़ने, जा रहे पाँव पर के आएंगे। अरे सुना, दो ठो हैं, गोरे वाले के पास भूल के मत जाना, पट्टई बाण निकाल के मारेगा। गोरे वाले के पास ना, सांवले वाले के पास जाना, वो गुस्सा नहीं करते। गोरक्के के पास हिलना भी मत, दूर रहना, जितने दूर रहोगे प्राण बचा के तो हम आए हैं, दूर रहना। और सुनो, जाना तो भगवान को घेर के बैठना। बंदी के चरण चाहूं दिशी बैठे घेरी के। पत्नी ने कहा ये घेरने की जरूरत क्यों है? केवट जी ने कहा राम जी को 3 घंटा से खड़ा किया हूं और अभी 3 घंटा और खड़ा करूंगा, और ऐसे रहेंगे तो भाग जाएंगे और घेरे में रहेंगे तो कैसे जाएंगे। अब अंदर गए। अब केवट जी सोच रहे क्या लूं, कठौता लिया। कठौती नहीं कठौता, कठौती स्त्रीलिंग है यानी फीमेल कह लो, कठौता। केवट ने सोचा ये कठौता लेके जाता हूं, अगर कछु बना वना तो ये लड़का बनेगा, चूंकि ये कठौता है, मेल वर्जन। तो अगर ये लड़का बना तो कल से फिर इससे नैया चलवाऊंगा और मैं गंगा के घाट शिविर लगा के बैठूंगा आराम से। और केवट जी ने कहा आराम से मैं बैठूंगा और हिसाब शाम शाम को मांगा करूंगा। अब ये विचार करके कठौता लेके चले केवट जी। अच्छा पहुंचे, जब किनारे पहुंचे, इतना ही छोटा सा कठौता है कि राघव जी के एक ही चरण आ सकते हैं उसमें। अब एक बार लाया पानी, बोला कि मैं पानी ले आया, पानी ले आया। लक्ष्मण जी ने कहा अरे गंगा जी का जल होता है, पानी नहीं होता। केवट जी ने कहा प्रभु जल जल तो ये अब बनेंगे, गंगा मैया ने भी केवट जी को यहाँ धन्यवाद दिया है कि हे केवट जी, एक भगीरथ थे जिन्होंने मुझे इस चरण से दूर कर दिया, लेकिन एक आप हैं जिन्होंने आज पुनः मुझे इसी चरण से मिला दिया है। केवट जी आए, चरण धोया, एक बार धोया, आधा घंटा धोने के बाद राम जी डगमगाने लगे। एक पांव पे कौन कितनी देर खड़ा हो पाए। राम जी ने कहा भैया केवट पैर दर्द कर रहे हैं, हम एक पांव पे अब खड़े नहीं रह पा रहे। केवट ने कहा सरकार तो एक काम करो, आप इतना हीले डोलेंगे तो हमसे तो नहीं धोया जाएगा। रेखन में जड़े कड़े याते देखी देखी धोऊं, आप एक पग पे खड़े याते ना खीजिए, और चाहो अवलंब तो विनीत जू विलंब बिन नाथ मेरे माथे पर हाथ धर लीजिए। केवट ने कहा एक काम करिए, हमारे सिर पे हाथ धर लो तो आपको सहारा मिल जाएगा। ये केवट है जो सहारा दे रहे हैं, वो भी कैसे राम जी का हाथ अपने सिर पे धरा के। केवट जी ने एक बार चरण धोया, पूरा चरणामृत पी गए। लक्ष्मण जी ने कहा इतना छोटा बर्तन लेके आए हो, बड़ा नहीं ला सकते थे। केवट जी ने कहा सरकार छोटे आदमी का सब छोटा, घर छोटा, मकान छोटा, बर्तन छोटे, हम खुद छोटे, तो ये कैसे बड़ा हो जाएगा। पूरा चरणामृत पिया, फिर धोया, फिर पिया, 3 बार तो खुद पिया। लक्ष्मण जी ने कहा धो लिया ना, चलो नैया में बिठाओ। केवट जी ने कहा ऐसे कैसे बिठाओ, ये जो हमारे छोटे छोटे लड़का बच्चा है इनका क्या होगा, पी हम रहे हैं, मुंह छोटका खोल के बैठा है चरणामृत के लिए, तो एक बार और धोऊंगा। फिर धोया, छोटे छोटे बच्चों को, परिवार को चरणामृत दिया। लक्ष्मण जी ने कहा हो गया घर खानदान, चलो बिठाओ। केवट जी ने कहा आप तो चले जाओगे, गांव वाले मुझे जीने ना देंगे, एक बार फिर धोऊंगा, इनको भी चरणामृत देना है। फिर धोया। अब चरणामृत बांटने के लिए बोला सब लाइन में लग जाओ, चलो एक एक करके लाइन में, सीधी लाइन सीधी लाइन, कोई इधर उधर नहीं। बांटते बांटते वो केवट जी गायब। लक्ष्मण जी कहे, छोटका सा बच्चा खड़ा था केवट जी का। लक्ष्मण जी ने कहा गए तुम्हारे बाबूजी? बोला हम कहा जाने, हमको का पता। केवट जी ने कहा बाप तो बाप, बेटा वैसा है। अब केवट जी चले गए, आए 3 घंटा बाद। अब केवट जी से लक्ष्मण जी का क्रोध तो अब सातवें आसमान पे, अब ले चलो। केवट जी ने सोचा अब अगर इनके सामने बोला तो अब तो ये पक्का मार देंगे। राम जी को एक मिनट थोड़ा आइए ना साइड में। राम जी ने कहा क्या हुआ? केवट जी ने कहा एक बार और धोऊंगा। केवट जी ने, राम जी ने कहा भैया तेरा घर हो गया, तेरा खानदान, मोहल्ला, टोला, एरिया, आस पड़ोस सब तो हो गया, अब कौन बचा है? केवट ने कहा जो पहले से लाइन में लगे हैं क्या उनको छोड़ दूं और आपको पार कर दूं?
राम जी ने कहा हमें तो ना दिखाई दे रहे, कौन लाइन में लगा है? केवट ने कहा अगर आपको दिख गए होते तो पार ना हो गए होते, दिखे नहीं इसीलिए तो अटके पड़े हैं। कौन है? केवट ने कहा मेरे पितर देखो टुकुर टुकुर सब निहार रहे हैं कि मोए भी पार कर दो। तो सरकार एक बार और धुला लो। फिर धोया, चरण प्रक्षालन करके उसी चरणामृत से पितरों का तर्पण किया और समस्त अपने पितरगणों को केवट जी ने पार किया और केवट ने राम जी को नैया में बिठाया। जब केवट जी ने पार उतारा, प्रभु को संकोच कुछ दिया नहीं, पर आज केवट जी कहते सरकार ऐसा क्या है जो मुझे मिला नहीं। चरण में गिर गए हैं केवट जी और एक बड़ा ही सुंदर भाव आता है। केवट जी आज कहते हैं प्रभु मैं रहता गंगा तट पर हूँ, तुम रहते जल निधि तट पर हो। मैं गंगा तट का केवट हूँ, तुम भव सागर के केवट हो। अगर खुद को ऋणी समझते हो तो ऋण भी वहीं चुका देना। गंगा से पार किया मैंने, मुझे भव से पार लगा।